माताई दोस्तो मातरानी आपकी सारी मनो कामनाय पूर्ण करें और आप जीवन में खुब सारी तरक्की करें इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं सुरू कर रही हूँ दोस्तो आज के वीडियो में मैं आप सब के साथ संतान सत्मी विरत की जो कथा है वो सेयर करने वाली ह तो चलिए संतान सत्मी की जो कथा है वो सुन लेते हैं, इसी पुस्तक से मैं आज आपको कथा जो है वो सुनाने वाली हूँ, तो चलिए सुनते हैं संतान सत्मी व्रत की कथा। एक समय स्री लोमस रिसी व्रजराज की मतुरापुरी में वासदयोद्योकी के घर गये। रिसी राज को आया हुआ देख दोनों अत्यंत प्रशन हुए तथा उनको उत्तम आसन पर बठा कर उनकी अनेक प्रकार से वंदना और सत्कार किया। देव की दुष्ट दुराचारी कंस ने तुम्हारे कई पुत्र मार डाले हैं जिसके कारान तुम्हारा मन अत्यंत दुखी है। इसी प्रकार राजा नहुस की पतनी चंद्रमुखी भी दुखी रहा करती थी। उसने संतान सत्मी का व्रत विधी विधान सहित किया जिसके प्रभाव से उसको संतान का सुक प्राप्त हुआ। यह सुनकर देवकी ने हात जोड कर मोनी से कहा कि हे रिसी राज क्रपाकर के रानी चंद्रमुखी का संपूर व्रत तान्त तथा इस व्रत का विधान विस्तार सहित मुझे बतलाईए जिससे मैं भी इस दुख से छुटकारा पा सकूँ। लोमस रिसी ने कहा हे देवकी अयोध्या के राजा नहूस थे उनकी पतनी चंद्रमुखी अत्यंत सुन्दरी थी उसी नगर में विष्णुगुप्त नाम का एक ब्राम्मण रहता था उसकी स्तरी का नाम भद्रमुखी था वह भी अत्यंत रूपवान सुन्दरी थी रानी और ब्राम्मणी में अत्यंत प्रेम था एक दिन दोनों शर्यू नदी में इसनान करने के निर्मित गई वहां उन्होंने देखा कि अन्य बहुत सी स्तरियां सर्यू नदी में स्नान करके निर्मलवस्त पहन कर मंडम में स्री संकर और पार्वती की मूर्ती स्तापित करके उन सुन करोनिस्त्रियों ने कहा कि हम संतान सत्य में व्रत कर रही हैं और हमने सिव पार्वती का पूजन चंदन अच्छत आदि से सौण चार विधी से किया यह सब इसी पुनीत व्रत का विधान हैं। समय बाद दोनों मर गई, दूसरे जन में रानी बंदरिया और ब्राहमडी ने मुर्गी की योनी पाई, इधर ब्राहमडी मुर्गी की योनी में भी कुछ नहीं भूली और भगवान संकर्त था पार्वती जी का ध्यान करती रही, उधर रानी बंदरिया की योनी में सब कुछ भूल गई थोड़े समय बाद इन दोनों ने देयत्याग दी अब इनका तीसरा जन्म फिर से मनुश्यों नीमी हुगा उस ब्राहमणी ने तो एक ब्राहमणी की घर में कन्या के रूप में जन्मी लिया उस ब्राहमण कन्या का नाम भूचर देवी रखा गया ये तथा विवा योग होने पर उसका विवा गोकुल निवासी अगनी जील नामक ब्राहमण से कर दिया गया भूचर देवी इतनी सुन्दर थी कि वे आभूचर रहित होते हुए भी सुन्दर लगती थी कि काम देव की पत्नी रती भी उनके सम्मुक लजाती थी भूसर देवी के अत्यन्त सुन्दर, सवगुण संपन, चंद्रमा के समान, धर्मवीर, कर्मिनिष्ट सुसीर, सुभाव वाले आठ पुत्रों तुपन्न हुए ये सिव के ब्रत का ही पुनीत फल था दूसरी ओर सिव विमुक रानी के गर्म में कोई भी पुत्र नहीं हुआ और निसंतान दुखी रहने लगी रानी और ब्रामबडी ने जूपरीती पहले जन में थी वै अभी भी बनी रही रानी जब रद्धा वस्ता को प्राप्त होने लगी तब उसको एक गूंगा और बहरा तथा बुद्धहीन अलपायू एक पुत्र हुआ और वै नोवर्स की आयू में इस छड़ भंगुर संसार को छोड़ कर चला गया अब रानी पुत्र सोक में अत्यनते दुखी हो व्याकुल रहने लगी देवयोक से भूसर देवी ब्रामडी रानी के घर अपने सब पुत्रों को लेकर पोँची रानी का यह हाल सुनकर उसे भी बहुत दुख हुआ किन्तु इसमें किसी का क्यावस कर्म और प्राप्त के ल इसमें करने लगी तथा उसके मन में पापुत्पन्नुआ उस ब्रामडी ने रानी का संताब दूर करने से निर्मित अपने आठो पुत्र रानी के पास छोड़ दिये रानी ने पाप से बसी भूत होकर उन ब्रामड पुत्रों की हत्या करने का विचार से लड़्डू में विस मिला कर उनको खिला दिये परन्तु भगवान सियो की क्रपा से एक भी बालक की मृत्तु नहीं हुई यह देखकर तो रानी अत्यंत आश्चर चकित रह गई और इस रहस का पता लगाने के लिए मन में ठान ली भगवान की पुजा सेवा से निर्वत होकर जब भूसर द भी आई तो रानी ने उससे कहा कि मैंने तेरे पुत्रों को मारने के लिए इनको जहर मिले लड़ू किला दिये किन्तु इन में से एक भी नहीं मरा तूने ऐसा कौन सा दान पुनिवरत किया है जिसके कारण तेरे पुत्र नहीं मरे और तू नित नए सुक भोग रही है तू इन सब का भेध तू मुझे निसकपट होकर समझा मैं तेरी बड़ी रिड़ी रहूंगी रानी के ऐसे दीनवचन सुनकर भूसर देवी ब्राममडी कहने लगी है रानी सुनो तुमको तीन जन्म का हाल्स कहती हूँ सुध्यान पूर्वक सुनना पहले जन्म में तुम राज प्रीत थी एक दिन हम तुम दोनों सर्यों नदी में स्नान करने गए और दूसरी स्त्रियों के संतान सत्मी का उपवास सिव जी का पूजन अर्चन करते देख हम दोनों ने भी इस व्रत को करने की प्रतिग्या की थी तुम तो राजमत के कारण सब भूल गई और जूट बो दूसरे जन में तुम ने बंदरिया की योनी मिली तथा मुझे मुर्गी की योनी मिली भगवान संकर की क्रपा से इस व्रत के प्रभावों था, और बहुत भगवान नाम को मैं इस जन में भी ना भूली और निरंतन उस व्रत को नियम अनुशार करती रही तुम अपने इस संकल्प को इस जन में भूल गई मैं तो समझती हूं कि तुम्हारे उपर जो भारी संकट है उसका मात्र यही कारण है और दूसरा कोई कारण नहीं हो सकता है इसलिए कहती हूं कि आप अब इस संतान सत्मी के वृत को करिए जिससे तुम्हारा यह संकट दूर हो जाए लोमसरि पातने याद आ गई और पस्याताप करने लगी। पर आगरशर हो जाता है और अंत में आशर भोग कर मोच पाता है। इस दिन ब्रह्म महुर्ट में उठकर किसी भी नदी अथवा कुएं के पवित्र जल से स्नान करके निर्मल वस्त पहनने चाहिए। फिर भगवान स्री संकर और तथजग दंबा पारवती की मूर्ती की स्तापना करें। इन प्रतिमाओं के सम्मुक सोने चांदी के तारों अथवा रेसम का एक गंडा बनाएं। उस गंडे में साथ गाठे लगानी चाहिए। इस गंडे को दूप, दीप, अश्ट गंद से पूजा करके अपने हाथ में बांदें। और भगवान संकर से अपनी कामना सफल होने पर सुद्ध भाव से प्रात्ना करें। अंतर साथ पूगा बनाकर भगवान को भोग लगाएं। पाथी पूगा एवं यथा सक्ति सोना और चांदी की एक अंगूठी बनवाकर इन सबको एक तामे के पात्र में रखकर उनका सणोचार विधी से पूजन करके किसी सदाचार धर्मनिष्ट कर्मनिष्ट पात्र ब् प्रसाद में ग्रहन करें तथा इस प्रकारी सिवरत का परायन करना चाहिए प्रतिमास की सुकलपच की सत्यमी के दिन हे देव की सिवरत को इस प्रकार नियम पूर्वक करने से समस्त पाप नैश्ट होती है और भागसाली संतान उत्पन होती है तथा आंत में सिवले की प्र पुर्वक करो जिससे तुमको उत्तम संतान की प्राप्ति हो इतनी कथा कहकर भगवान आनन्द कंद स्री क्रिश्ण ने धर्मावतार युद्ष्टर से कहा कि लोमस रिसी इस प्रकार हमारी माता को सिछच्छा देकर चले गए रिसी के खतानुसार हमारी माता देवकी ने इस पूर्वक जो इस व्रत को करता है और भगवान संकर एवं माता पार्वती की सची मन से आराधना करता है वेनिस चेहर ही यस प्राप्त करके अंत में सिवलोग को प्राप्त हो जाता है तो ये रही संतान सत्यमी व्रत की कथार उमेद करती हूँ कि आप सबको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आया है तो मुझे सपोर्ट कीजे चैनल को सबस्क्राइब कीजे आज का वीडियो यहीं पर समात कर रही हूँ दोस्तों जय माता दी